नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सबका बहुत सवाल आ रहा है, सर IRCTC शेयर स्प्लिट के पहले खरीदूं, बाद में खरीदूं, स्प्लिट क्या होता है, स्प्लिट होने से फायदा होगा नहीं होगा, कितने दिन के बाद शेयर्स मेरे डीमैट अकाउंट में आने वाले हैं, स्प्लिट्स कब होगा, सबका जानकारी मैं देने वाला हूं। वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। देखो ये IRCTC का जो है आपको यहाँ पे नोटिस आया हुआ है, आपको एनएसई पे दिख जाएगा। यहाँ पे जो इसने फिक्स्ड किया हुआ है Friday twenty ninth October twenty twenty nine as a record date to ascertain the number of share holders entitled with sub division, जो भी ये डीमैट अकाउंट में आपका होगा शेयर्स आपका रिकॉर्ड डेट को, तो जो भी आपका इक्विटी शेयर्स टेंथ का है वो फाइव का मिल जाएगा। ये मैं आपको समझाने वाला हूँ, बस आप रिकॉर्ड डेट ध्यान में रख लें, ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर का है। इसके बाद जो है मैं आपको लाता हूँ, समझाता हूँ कैसे आपको ईजी लैंग्वेज में कैसे समझाना है, मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखो अभी जो प्रेजेंट प्राइस है IRCTC का वो है थ्री एट जीरो टू। ये आपको ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर को या ट्वेंटी एथ अक्टूबर को जो भी होगा उसके रेट के हिसाब से स्प्लिट होने वाला है, ये चीज ध्यान रख लेना। तो मैं मान के चल रहा हूँ आज ट्वेंटी एथ अक्टूबर है और इसका प्राइस जो यही रहने वाला है, समझा देता हूँ। मान लो मान लो आपका टेन शेयर्स हैं आपके पास, फेस वैल्यू फिलहाल अभी टेन है और ओल्ड शेयर प्राइस जो है उस दिन का एक्स डेट का वो है थ्री एट जीरो टू। तो आपका Investment वैल्यू कितना हुआ thirty eight thousand twenty rupees का, अगर टेन शेयर्स है तो। वही टेन शेयर्स को क्या कर रहा है वो, फेस वैल्यू टेन था, मतलब एक शेयर की जगह आपको पांच शेयर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको टेन शेयर्स थे, एक शेयर का पांच शेयर मिला, फेस वैल्यू टू का, तो टेन शेयर का कितना हो गया फिफ्टी शेयर्स, फिफ्टी शेयर हो गया फेस वैल्यू टू का। सेम आपका जो प्राइस है three eight zero two divide by five कर दो। यहाँ पे मेजर कॉन्सेप्ट में आपको दिक्कत आती है, यहाँ पे आपका न्यू प्राइस जो है, न्यू स्टॉक प्राइस, यहाँ पे ओल्ड स्टॉक प्राइस, आपका न्यू स्टॉक प्राइस जो है सेवन सिक्सटी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए आफ्टर स्प्लिट आपका वैल्यू जो है सेम रहने वाला है। तो ये चीज ध्यान रख ले, कितनों को लगता है कि शेयर स्प्लिट होगा तो मेरा जो यहाँ पे पोर्टफोलियो वैल्यू है वो फोर्टी थाउजेंड का है, वो टू लाख का हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, पोर्टफोलियो वैल्यू आपका सेम टू सेम रहने वाला है। यहाँ पे देखो ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर का इसका रिकॉर्ड डेट है, एक्स डेट ट्वेंटी एथ अक्टूबर का है। तो जो भी ट्वेंटी एथ अक्टूबर का प्राइस होगा नाइन ए एम को, उसी टाइम जो है मान लो फेस वैल्यू टेन था, टू हो रहा है, तो यहाँ डिवाइड बाय फाइव कर देना। फिफ्टी शेयर्स जो है आपको डीमेट में चले आएंगे। कब आने वाले हैं ये भी सवाल रहता है सर, जो न्यू शेयर्स आपका आने वाला है वो ten to twenty working days के अंदर जो है आपके डीमेट अकाउंट में चला आएगा। टेन शेयर्स तो दिखेगा ही दिखेगा, जो बाकी फोर्टी शेयर्स रहेंगे आपके, फोर्टी शेयर्स जो हैं वो ten to twenty working days के अंदर आपके डीमेट अकाउंट में आ जाएंगे। आपको पोर्टफोलियो में लॉस दिखेगा, घबराने की बात नहीं है, वो लॉस जो है जैसे ही शेयर्स क्रेडिट होगा वो मैनेज हो जाएगा। आप जो है टेन शेयर सेल कर सकते हो, फोर्टी शेयर्स जब तक डीमेट अकाउंट में नहीं आएगा आपको वेट करना होगा, जब तक वो नहीं आता है तब तक आप वो सेल नहीं कर सकते। कॉन्सेप्ट क्लियर? तो यहाँ पे समझ गए वन इस टू फाइव का मतलब क्या हुआ, पहले वन शेयर था आपका, फेस वैल्यू टेन का, अब जो है आपको फाइव शेयर मिलेगा फेस वैल्यू टू का। और इसमें कुछ डिफरेंस नहीं हुआ, बस फेस वैल्यू चेंज हुआ है, आपका नंबर ऑफ शेयर्स चेंज हुआ है डीमैट अकाउंट में, portfolio value same to same है। दूसरा जो गलत कॉन्सेप्ट आपके माइंड में आता है, 760 का प्राइस हो गया, ये फिर से अभी बाई कर लेता हूं, ये 3802 चला जाएगा। अगर मान लो जाना हुआ, अगर कंपनी को जाना हुआ तो ये स्प्लिट करने से पहले भी जा सकती है। मान लो 3802 का है और जाना होगा तो ये 15,000 जा सकती है। तो यहाँ पे ये कोई कंफर्म नहीं है कि 760 का प्राइस आ चुका है तो फिर से ये 3802 चला जाएगा। समझ गए? लिक्विडिटी को हाई करने के लिए सम सर्टेन क्राइटेरिया है एफ एंड ओ के, वो फुलफिल करने के लिए जो है कंपनी स्प्लिट करती है कि लिक्विडिटी प्राइस कम हो जाए तो लिक्विडिटी मार्केट में ज़्यादा हो जाता है। और इसमें कुछ भी ज़्यादा जो है बेनिफिट नहीं है। हाँ, रिटेल इन्वेस्टर को कम दाम पे शेयर खरीदने को मिलेगा। वैल्यूएशन आपको समझ में आता है तो एट्टी थाउजेंड पे ले या एट हंड्रेड पे लें, बात बराबर है। आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है, सिंपल कॉन्सेप्ट है, ये चीज ध्यान रखना। 760 का प्राइस हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि 3802 जाएगा। 3802 है अभी और इसको जाना होगा तो ये 15,000 जा सकता है, कोई स्प्लिट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन स्प्लिट होता है लिक्विडिटी इंक्रीज करने के लिए, आपको फेस वैल्यू कम मिलेगा, शेयर्स ज्यादा दिखेंगे, लेकिन वैल्यूएशन जो है बिल्कुल सेम रहने वाला है, 38,020, 38,020 स्प्लिट के बाद उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। और मान लो 760 पे आ गया उस दिन का प्राइस, इसके वो ऊपर चला गया तो वैल्यूएशन बढ़ जाएगा, और नीचे आ गया तो वैल्यूएशन घट जाएगा आपका। सिंपल कॉन्सेप्ट है। स्टॉक आपका रिकॉर्ड डेट को आपका शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में होना चाहिए। स्टॉक स्प्लिट जो होगा, जो प्राइस इसका घटेगा वो घटेगा 28 अक्टूबर का जो प्राइस होगा 9 एम को, उसी टाइम वो घट जाएगा, तो घबराना मत। और शेयर्स आपको 10 टू 20 वर्किंग डेज में आपके डीमैट में आने वाले हैं। 10 शेयर्स तो दिखेगा, 40 शेयर्स नहीं दिखेगा। पोर्टफोलियो में आपको लॉस दिखेगा, हैवी लॉस दिखेगा, घबराने की बात नहीं है। वो जैसे ही शेयर्स क्रेडिट होगा वो लॉस जो है आपको दिखना बंद हो जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर? ये समझ गए वन इस टू फाइव का मतलब क्या हुआ? यहाँ पे वन इस टू टेन होता तो, तो मतलब 10 शेयर होते आपको तो 100 शेयर्स मिलते हैं। लेकिन यही जो 3802 का प्राइस है वो आपका थ्री एटी रुपीज हो जाता है। सीधा डिवाइड बाय 10 कर दो। सिंपल कॉन्सेप्ट है, वैल्यूएशन सेम रहने वाला है। स्प्लिट क्या होता है, क्यों होता है, क्या इसका बेनिफिट है, आपके पोर्टफोलियो पे क्यों चेंजेस नहीं होने वाले, आपको क्या चीज का ध्यान रखना है, समझ गए। लेना है तो थोड़े बहुत आप शेयर्स ले सकते हो, पूरा पूरा एक बार में पैसे मत लगा देना, पूरा पूरा लाइफ टाइम सेविंग जितना है एक बार में इसी स्टॉक में लगा दिया। 760 का आ गया, आप ये सोच रहे हो 3802 फिर से जाएगा, चल जाना होगा ये 760 या 7000 जा सकता है, नहीं जाना होगा फिर नीचे भी आ सकता है। तो उस हिसाब से अपने पोर्टफोलियो को ध्यान रखना। Investment करते हो तो रिस्क एंड रिवॉर्ड पता होना चाहिए, पर्टिकुलर स्टॉक्स में टाइम फ्रेम पता होना चाहिए कि नीचे आता है तो कितना टाइम वेट करना पड़ेगा, बाउंस बैक करेगा नहीं करेगा, चीजें सब कुछ क्लियर करके Investment करना। ये जो था मैंने समझा दिया है, ये इशू आपको आ सकती है स्प्लिट के बाद, तो मैं पहले ही वीडियो बना के डाल दे रहा हूँ, आप देख के बिल सबको समझ लेना, घबराने की बात नहीं है। जो 40 शेयर्स होंगे आपको वो 10 टू 20 वर्किंग डेज के अंदर चले आएंगे, पोर्टफोलियो पर लॉस दिखेगा, घबराना नहीं है। और उसके बाद जो भी है यहाँ पे आपको सबको समझा दिया है मैंने। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और डीमैट अकाउंट लिंक जो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर आप ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पे आके पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।